लेटेस्ट अप्देट्स के लिए अल्ट्रा चनल को सब्सक्राइब करें और तैल आइकिन को प्रेस करें खेह व्याः खेह आके खोलिक ये हनुमान महादेव हनुमान देवपूर नरेश महाराज वीरमणी हमारे भक्त और रक्षित है जो उन पर वार करेगा मारा जाएगा अध्यूर महादेव आपने मेरे रक्षक प्रभु श्री राम के भ्राता अश्मु मेत अश्व के रक्षक भयाश रत्रूगन पर प्राहर किया हनुमान हमें जो करना था हमने किया अब जो तुम्हें करना है तुम करो भब शीक रती-षी भयाश रत्रूपना पुरह चिवेट माधैव मुझे आपसे युध करना पड़ेगा मुझे आपसे युद्ध करना पड़ेगा महादेव जै श्री राम नारायन नारायन शिवशब शिव शिव ये क्या हो रहा है रूत्र अउटार और रूत्र में युद्ध नहीं माता पार्वती माता पार्वती रक्साम रक्षाम शान्त, शान्त, रुद्रावदा, शान्त शान्त, रुद्रदेव, देवी पारवती, हमें अपने दिये वर्दान की रक्षा करनी है, माता, मुझे भी अपने वचन की रक्षा करनी है, परंतु हनुमान, अपने वचन की रक्षा करने के लिए, क्या तुम अपने पूची पर प्रहार करोगे, और आप, आप स्वयम सुद्रा अवतार पर प्रहार करेंगे नारायन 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 ये कैसी लीला है आपकी नारायन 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 प्रभु कृपया शत्रुग्न और रुखमांगत को सचेत कर इस इस विवाद को समाप कर कर दीजिए प्रभू सभाथ कर दीजिए प्रुद्रदेव और रुद्रावतार आप दोनों ये बात सुन लीजिए मैं आप दोनों के बीच एक रेखा के समान हूँ यदि आप दोनों में से किसी ने भी मुझे पार किया तो नहीं मादा नहीं कि इसके आगे कुछ ना कहना मादा इसके आगे कुछ ना कहना कि माहदेव कि महादेव ये रुद्रावतार अपने वचन के पालन में असमर्थ है और जब रुद्रावतार अपने वचन के पालन में असमर्थ है तो उसके जीवन का कोई अस्दित्व नहीं रह जाता कि अगा पर आप से विन्ति करताओ के रुद्र के हाथं कि रुद्र अवतार की जीवन लीला समाप्थ हो जानी यां कि वोलीनात कि मुझे समाप्थ कर दीजिए है कि महादेव लुजGS कर दीजिए प्रभू किया आप अपने ही अंच को समाप्त होने देंगे प्रभू कि जिस प्रकार जिस प्रकार आपने राजा वीर्मनी को रक्षा का वर्दान दिया है ठीक उसी प्रकार आपने प्रभू श्री राम को भी विजय का वर्दान दिया है क्या आप क्या आप उनका आश्वमे नारायन नारायन इसका भी हल मेरे पास है प्रभू इन सब समस्याओं का हल मेरे पास होता है इसलिए तो लोग मुझे देवर्शी नारद कहते हैं महाराज वीरमनी रूत्र रूत्र अवतार के युद्न से सारा ब्रह्मान नष्ट हो जाएगा क्या आप ऐसा होने देंगे आप भी तो रूत्र भक्त हैं क्रिप्रा करके क्रिप्रा करके भोले नाथ को उनके वर्दान से मुक्त कीजिए मैं मैं स्वयाम देवर्शी नारद मैं मैं अपने वर्दान से आपको मुक्त करता हूं प्रभू मैं आपका भक्त हूं जब भक्त के संकट को भगवान दूर कर सकते हैं तो क्या भक्त को भगवान के संकट को दूर नहीं करना चाहिए मैं अपने वर्दान से आपको मुक्त करता हूं प्रभू वीर्मणी तुम धन्य हो तुम सच मुच धन्य हो प्रभू इस युद्य में जो भी आहत हैं उन्हें सुद्वे लाहिए प्रभू देवर्शी ये कारिये भी आप कर दीजिए जब हम सबको संकट से आपने उबा रहें तो ये संकट भी आप ही दूर कीजिए जो आड़ल हुआ प्रभू नाराया के नारायन नारायन है हूं कर देवर्शी नारत की तेवर्शी नारत की नारत की था ततार आप कि mins कि अधर अधर के आपने संकोच के गई इस समय में उध्यापती राजा राम है यदि आप राज परिवार के किसी सदत्स के बारे में भी कुछ कहना चाहते हैं तो आप सपष्ट हो के कह सकते हैं हम आप सबसे पहले भी कह चुके हैं कि व्यक्तिके समस्याओं को भी हम एक राजा की दृश्टी से दिखते हैं आप नि कुमार ऐोध्य आवाश्यों को राम कता सुनाकर गये है तबसे हर ऐऊध्य आवासिक मन में एक ही विचार उंठाय शरी राम प्रजा के विचारों को हमारे गुप्चर हम तक पहुचा चुके हैं प्रजा जनू हम यह जानते हैं कि आप सब यही सोच रहे हैं कि वो दो मुनी कुमार आयोध्या के राजकुमार हैं और आप सब ये चाहते हैं कि हम उन राजकुमारों को उनकी माता सहीत आदर पूर्व के उध्या में लिया हैं हमें इस विशे में कोई संदेह नहीं है श्री राम वे अयोध्या के राजकुमार ही हैं उनकी प्रतिभा उनका हाव भाव देखकर ही लगता है कि वे मुनीकुमार नहीं राजकुमार हैं हो सकता है कि आप सत्य कह रहे हों परन्तु परिक्षा लिए बिना हम किसी भी सत्य को सुझकार नहीं कर सकते हैं यही हमारा सिध्धांद है और यही हमारा आदर्श प्रभु आपके पास परिक्षा का परियाप समय था उन मुनिक कुमारों के जन्म को 10 वर्ष वेतीत हो चुके और आयोध्याबासी दस वर्षों से अपने राजकुमारों से बंचित है प्रभू क्या ये आयोध्याबासियों के प्रती अन्याय नहीं है हम इस प्रशन को नियाय नियाय की दृष्टी से देखकर और इस पर गंपीरता से विचार करके निड़ने लेंगे आप सब निश्चिंत हो जाईए माह मंत्री जी आज की नियाय सवा यहीं समाप्त की जाए जो आज्या महराज माह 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 माप यहीं समाप्त की जाए कुछ क्या काना फूसी हो रही है आज पढ़ा ही नहीं करनी है क्या नाम गुरुदेव आईश्मान गुणवान की इर्थिमान भवा गुरुदेव हम कब से आपके जागने की प्रक्रीशा कर रहे थे आपने का आताप में रामाइन की आगे की कता सुनाएंगे हां कहा था परन्तो आज मैं समर्थ हूं रामाइन के कता ऐसे मोड़ पर पहुंच गई है कि कह की आगे कमार दिखाई नहीं देता मिरे विचार एक स्थान पर आकर अवरुत हो गये है इस कुश विचारों का आगे ना बढ़ना ही अवरत होना होता है परन्तु गुरुदेव मौन थे और अपनी आखे भी बनकी हुई थी हाँ इसलिकि गुरुदेव ध्यान में लीन थे ध्यान में लीन क्यों थे सत्य अवरत जी गुरुदेव लवकुष को ले जाओ और उन्हें प आओ इधर से आप चिंतित क्यों है गुरुदेव देवी वैदेवी परमपिता ब्रह्मदेव ने कल रात स्वपन में आकर मुझसे कहा पालमी के रामाइन की अब तक की कथा हमारे द्वारा प्रदान दिव्यत रिष्टी से देखकर तुमने लिखिए अब प्रत्यक्ष देखकर लिखना तुम्हारे भविश्य ग्यान की सीमा यहां समाप्त होती है अब वर्तमान का अवलोकन करो बस मैं इन्हीं विचारों में लीन था वैदे ही गुरुदेव मुझे लगता है भविश्य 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 ही बना रहे यहीं उच्चत है भविश्य का ग्यान परतमान में हो जाना ठीक नहीं होगा की त Scotty कि तब कुछ नियाती के हाथ में चुर दीजिए की है एक आपमें आपको पीडता मत पहुंचाइये कुरुदेव पर्यात्य कर आणि पास घर हाव्य दै हूद का के तुम ठीकी कहती हो कुंडलपुर्मारा सुरत की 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 कि आप लोग हमारी प्रसंदनता का कारण जानना चाहेंगे हमें अभी भी सुचना मिली है कि मेरे आराध्य आयोध्या ने शुरी राम जी ने अश्वमेध्य यग्य किया है जिसका अभी अभी आध्या भ्रत भ्रह्मन के लिए छोड़ दिया गया है यह तो प्रसंदता के वि विचार के पश्चात यह निर्णे लिया है कि आयोध्या नरेश शुरी राम जी के अश्वका हरन कर लिया जाए यह आप क्या कह रहे है महाराज राम भक्तुकर शुरी राम के ही यग्य के अश्वका हरन करेंगे आप कुंडलपुर के समस्थ प्रजाजन आपकी राम भक्त परन्तु राम दर्शन का इस्तिय अच्छा उपाए और क्या हो सकता है हम समझे नहीं महाराज महामंद्र पूर्ण से हैं हमने सुना है कि यग्याश्व के साथ कि परम राम वक्द वीर हनुमान और श्री राम के भ्राता महाराज शत्रुप भूभी है कि यदि हम राम अस्त्र का प्रयोग कर उनको पराजित तरबंदी बना लें तो क्या स्वयम श्री राम उन्हें छुड़ाने नहीं आएंगे परन्तु महावीर हनुमान और सुर्य वन्षी वीर शत्रुगन आपके रामास्त्र से पराजित नहुए तो क्या होगा महाराज राम महारा सुरक्की महारा सुरक्की है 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 महाव प्रहु श्री एल्लाव मेरे प्रयोग की लाज रखना और जैसे भी हो इन राम भक्तों को दर्शन देने की किर्पा करना झाल जाए श्रीराम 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 जै श्री राम जै श्री राम तुम कौन हो भई? आप ही के समान श्री राम का एक भक्त जिसकी आशा अभी तक अधूरी है आशा अधूरी है? कैसी आशा? श्री राम के दर्शनों की आशा ये मेरा पुनर जनम है यमराज से प्रार्थना करके मुझे ये नया जीवन मिला है केवल श्री राम के दर्शनों के लिए संभवता आप मेरा आशे नहीं समझे अनमानी नहीं बिलकुल नहीं और मैं ये भी नहीं समझभा रहा हूं कि आप यहां मेरे शिवर में आकर प्रभुश्री राम के नाम का स्मरण क्यों कर रहे हैं मैं यहां अश्वमेद के शाम करना अश्व को चुराने की उद्देश से आया हूँ